So hello guys welcome back to my another video आज की वीडियो देखने के बाद literally तुम सारे भाई लोगों के मज़े आने वाले हैं और तुम लोग खुसी से उचल पड़ोगे क्या बात कर रहे हैं भाई इसका हम एक डेड़ साल से इंतजार कर रहे थे कि हमारा फिरीफायर बैन हुए वे एक डेड़ साल हो चुका है वो रिटर्न कब आएगा और जितने भी यूटुबर ने जितने भी पिलियर्स ने सर्वे किया था और सर्वे में जितने भी लोगों ने पोइंट रखे थे अपने के हमको यह वापस चाहिए यह वापस चाहिए यह वापस चाहिए तो फाइनली गरीना का रिस्पोंस आ चुका है कि हमारी गेम में क्य क्या return आ सकता है और क्या क्या संभावना बन चुकी है 90% जो जो चीज वापस आएंगी मैं वही चीज आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ पर literally guys मैं बता हूँ ना जैसे मैंने वो point देखे न और जो मैंने वो point बढ़े के गरीना इन इन चीज बे काम करने वाला है सच बता रहा हूँ मुझे अपना पुराना फिरिफाइड याद आ गया अगर तुम लोग वो point सुनोगे तो तुम लोगों को भी पुराना फिरिफाइड याद आ जाए बट अब तुम लोग बोलोगे रजेत भाई हम आप पे विश्वास कैसे करें तो भाई मैं तुमको बता दू मैं पार्टनर प्रोग्राम वाले से ही मैंने लिया है इस सारी चीजे तभी मैं आप लोगों को बता रहा है अगर मैंने वह लिस्ट आपको दिखा दी तो वह गरीना का एक official गुरूप होता है जिसके अंदर वह सारी detail गई है आपने क्या का point जादे चूज किया है 80% किस पर टीक हुआ है 70% किस पर टीक हुआ है 50% किस पर टीक हुआ है और channel को subscribe करके bell icon call पर प्रेस करो क्योंकि ना तो तुम like करते हो ना तुम subscribe करते हो भाई इतनी अच्छे खुशकबरी दे रहो हुँ तो देखो like भी करना पड़ेगा subscribe भी करना पड़ेगा और share भी करना पड़ेगा तो guys यहाँ पर हम start करते है first point से guys आप लोगों ने अंदर देखा होगा जहाँ पर हमारा ilight pass के badges हम देख पाते थे जहाँ पर yellow color से आता था जो ilight pass नहीं लेता था उसको white color से आता था बट अभी क्या हो चुका है हमारे game में ilight pass नहीं आता है बूया पास आता है तो बूया पास का जो color है लेने के बाद वो white रहता है तो अभी वहाँ पर एक point आया है कि guys अब से मतलब आप लोगों ने 90% लोगों ने टिक किया है कि बूया पास जो है वो golden color में आना चाहिए जो कि यह भी white में आता है और अगर किसी point पे 50% से ज़्यादे vote मिलता है तो वो point हमारी game में return आने वाला है और second point जो आता है guys हमारा यहाँ पे आता है वो horse line horse line को हटाना चाहिए या limit रखनी चाहिए वो green आ उसके उपर यह गरीना ने अपनी तरफ से जाहिर किया है point को मतला हम लोगों ने यह नहीं किया है गरीना ने खुद बोला या तो horse line को remove किया जाएगा या फिर horse line को limit में रखा जाएगा और guys तुम लोग इस बास से अंदाजा लगा सकते हो जब गरीना अपनी side से भी कदम उठा रहा है तो game को वो किस level पे ले जाने के लिए सोच रहा है और guys यहाँ पर हमारा third point आता है कि जो भी हमारे new pillars free fire में आते हैं उनके पास falco नहीं होता है क्योंकि जब भी वो पहली बार BR में खेलते हैं तो guys क्या होता है वो दूसरे squad के पास या दूसरे बंदे के पास falco होता है और इधर वाले new pillar के पास falco ना होने की वज़े से वो मर जाता है जिससे वो demotivate होता है and guys next point है हमारा यहाँ पर charge buster को CS rank से remove कर दिया जाए and इसके बाद जो हमारा point आता है वो आता है गाड़ी को लेकर जब भी आप बी आर में rank खेलते हो classic खेलते हो कुछ भी खेलते हो तो वहाँ पे जब आप किसी गाड़ी को सीधा पहाड़ पे चड़ाते हो तो वो चड़ती नहीं है जैसे कि हम meal की side जाते हैं तो भी नहीं चड़ती है किसी भी पहाड़ पे जाओ तो गाईस अभी क्या कर रहा है गरीना जो हमारी गाड़ी की speed होती है वो पहाड़ पे उसको थोड़ा से increase कर देगी बढ़ा देगी जिससे कि उस पहाड़ पे वो easily चड़ती है और बहुत ही जल्द गाईस अभी क्या होगा जब भी आप लोग गेम खेलोगे तो एक गेम का आपको एक diamond मिला करेगा पर डे कितना diamond मिलेगा यह नहीं पता बट गेम खेलने पे diamond मिलेगा और गैस नेक्स्ट पॉइंट जो है वो सुनने के बाद तो आप लोग बहुत जादे खुस हो जाओगे क्योंकि अभी के टाइम में आप लोगों को पता होगा जो भी बंदे बी आर में रैंक पोस्त करत कितना easy है नूबडे नूबडे बंदे भाई grandmaster पे बैठ जाते हैं और 8000 बंदों को grandmaster banner दिया जाता है जहांपे कि हमारे old free fire में पहले 300 बंदों को grandmaster का banner मिलता था और इतना hard lobby आता था कि उसको खेलने में भी सबकी चटनी निकल जाती थी बट अभी क्या होगा गाइस अभ लिमिट में किया जाएगा और इसी के साथ-साथ no rank draw मतलब guys हम तो जिस चीज के लिए जा रहे थे उससे भी जादा अगरी ना सोचने लगा है गेम के बारे में और इस बास से guys तो मंदाज लगा लो के अब BR rank कितना hard होने वाला है बहुत ही मुस्किल होने वाला है अब आजाते हैं guys हम इसी के साथ-साथ थोड़ा सा इवेंट के उपर बात कर लेते हैं जैसी कि आप लोगों को पता था पहले हमारे लोबी में पर कोई पेड़ लगता तो उस पेड़ पर लगने के बात उस पेड़ को जैसी टच करते थे तो उसमें हमको diamond मिलता था आभी वह बाले इवेंट भी वापस आने वाला है बाकी एक दो इवेंट टोड़ते गाई जहां पर हम वीडियो देखने पर diamond मिलते हैं उसका अभी पक्का नहीं है बात हुई है उस चीज के उपर बट गाईच वो आएगा नहीं आएगा उस चीज के लिए मैं नहीं बता सकता औ अगर आप लोग अपसे rank game खेलोगे तो आपके rank game में कलारी map भी आएगा बट इन सारी चीजों के लिए आप लोगों को थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा क्योंकि गरियन ने अभी अभी आप लोगों से suggestion लिया है और वो इन सारी चीजों पर वर्क कर रहा है और जो भी मै हाले हैं और मैं तो बहुत जादे एकसाइटिड हूं कौन कौन इस video से को देखने के बाद एकसाइटीड है तो अगर एकसाइटिड है तो सेर जरूर करना और कमेंट करके जरूर बताना क्या और क्यों चेंज हो सकता था या इतना बहुत है और जिस दिन ये सारी चीज़े के बाद चेहरे पे थोड़ी भी स्माइल आई है तो एक लाइक और एक सब्सक्राइब कर दे और भाई सेयर भी कर देना गाईस एज ए खुसकावडी दे रहा हूं तो इतना तो करी सकते हो ना तो बस गाईस आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक हम तो अड़ गए जब तुम जुके जब तुम जुके तब से तुम नजर में आरके हम तो हो गए जमादेरे देरे माला मालब तो होना है बही जो बनाए जहां हो गए जमादेरे देरे माला मालब तो होना है बही जो बनाए जहां